लता जी गंगवाल गुणायतन मंत्री और उनके बेटे करते हुए पूछना चाह रहे हैं कि भाई और भाई के मध्य कैसा संबंध होना चाहिए, कृपया समाधान करें। आज वो यहाँ उपस्थित हैं, पर चूंकि अपन कह रखे हैं कि ऑनलाइन प्रश्न तो।
ओ ओ ओ भाई और भाई के मध्य कैसा संबंध होना चाहिए, मैंने तो एक पूरा प्रवचन ही इस पर किया है, जिन्हें विस्तार से सुनना है वहाँ सुन लें, लेकिन आपने पूछा है तो अत्यंत संक्षेप में उत्तर दूंगा। भाई और भाई के बीच का संबंध दूध और पानी जैसा होना चाहिए। जो दोनों अलग होकर मिले तो एक में एक हो जाए, दूध पानी में घुल जाए, पानी दूध में घुल जाए, दोनों एक दूसरे में घुल मिल कर रहे, इसका नाम ही है भाई और भाई का संबंध। आजकल लोग भाई और भाई के साथ का जो संबंध है उसे केवल रक्त संबंध तक सीमित रखते हैं, जबकि सच्चे अर्थों में भाई और भाई का संबंध केवल खून का संबंध नहीं है। नितांत भावनात्मक लगाव होना ही उनके संबंध को चरितार्थ करता है। जैसे राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न थे, वो संबंध था, वैसा संबंध आज भी होना चाहिए। लेकिन ये तभी संभव है जब व्यक्ति स्वार्थपरता और अन्य प्रकार की क्षुद्र बातों से दूर हो, एक दूसरे के लिए सहयोग के लिए हमेशा तत्पर रहे, एक दूसरे के लिए उत्कृष्ट त्याग करने की भावना जिनके अंदर हो, वही भाई भाई जैसा होता है। जो एक दूसरे का सहयोगी हो, एक दूसरे के प्रति सद्भाव रखे, एक दूसरे का आदर करे और एक दूसरे के लिए अच्छी प्रेरणा भी दे, वो भाई भाई जैसा होता है। मैं आपको एक ऐसे भाई से परिचय कराऊंगा, दो भाइयों का एक परिवार। क्या संबंध होना चाहिए भाई और भाई के बीच का, मैं समझता हूँ मैंने प्रवचनों में भी कई बार इसका उल्लेख किया है। आज एक लंबे समय के बाद इसका प्रसंग आया तो मैं वो सुनाना चाहता हूँ। भाई भाई कैसा होना, दो भाई, दोनों भाई अलग-अलग शहरों में वर्षों से अलग-अलग कारोबार कर रहे थे। अपना अपना काम और सब कुछ अपने तरीके से चल रहा था। अचानक बड़े भाई को मालूम पड़ा कि छोटे भाई ने कुछ बड़ा नुकसान कर लिया है, बाजार में देनदारियां हैं और वह परेशान में है, परेशानी में है। शेयर्स में और वायदा बाजार में उसने बड़ा नुकसान कर लिया था। लोगों के माध्यम से बड़े भाई को मालूम पड़ा।
कि छोटे भाई के ऊपर बहुत बड़ी लाइबिलिटी आ गई है, वो देने की स्थिति में नहीं है और बाजार में उनकी स्थिति खराब हो गई। बड़े भाई की धर्मपत्नी को जैसे पता लगा, धर्मपत्नी ने अपने पति से कहा, आज भाई पर कष्ट है, हम लोग समर्थ हैं, हमें वहाँ जाकर उनकी मदद करनी चाहिए। और आपस जब पत्नी ने कहा तो पति के मन में तो ये भाव था ही, बोले चलो हम लोग उनको समझते हैं क्या है क्या नहीं है। बगैर सूचना के सीधे उसके घर गए दोनों पति पत्नी। अपने घर में भाई और भाभी को आया देखकर उसे हर्ष भी हुआ और आश्चर्य भी कि अचानक कैसे आ गए। लेकिन मन में एक भय भी हुआ कि अब भैया को सब वास्तविकता पता लग जाएगी तो उन्हें क्या मुंह दिखाएंगे। भाई ने उसके सारे भावों को समझते हुए कहा कि भाई तुझे किसी भी प्रकार का संकोच या डरने की बात नहीं है, मैं तेरे पास आया हूँ, तेरी हालत मुझे पता है, मैं स्थितियों को जान गया हूँ, अब तुझे बस उसी के निवारण के लिए आया हूँ, तुझसे केवल एक ही बात कहना है, जो है सब सच बता। दोनों भाई बैठे और बोले बता किसको कितनी देना है, देनदारी तेरी बची है, सब एक कागज में लिख। सारी देनदारियां, एक बहुत मोटी रकम थी, उसने लिखा। फिर उसने बोला आप बता इसके अलावा और कुछ तो नहीं है, एक बार और याद कर। उसने फिर एक दो बताया, बोले देख एक भी छिपा नहीं होना चाहिए, जो है सो बता। भाई के आग्रह पर उसने सारी देनदारियां दे दी, लिख दी। उसके बाद कहा देख ये बहुत बड़ी देनदारी है और ये तुझे पता है तेरे जीवन भर की कमाई तो गई ही, एक बहुत बड़ी लाइबिलिटी तेरे साथ खड़ी है, पर चिंता करने की बात नहीं है, अब तक जो हुआ सो हुआ, इसकी तुम चिंता मत करो, लेकिन आगे नहीं होना चाहिए इसका संकल्प लो। ये जो हुआ इसकी भरपाई तो मैं करूँगा, पर आगे होगा तो फिर मैं तुम्हारे साथ कभी खड़ा नहीं होऊंगा। भाई के चरणों में गिर गया, बोला भैया मैंने सच सच बता दिया, मुझसे ये गलती हो गई और इस गलती को छिपाने के पीछे मैंने कई और गलतियां की, इसकी टोपी उसके सिर करके अब मैं संकल्पित हूँ कि आगे ऐसा नहीं करूँगा। पति पत्नी दोनों, दोनों कपल साथ में थे, दोनों के आंखों से आंसू। उसके बाद भाई ने वो पूरी लिस्ट ली। लिस्ट लेने के बाद सारे संबंधितों को बुलाया और ये सारी चीज़ें बताकर कहा, देखिए ये जितनी भी आपकी लाइबिलिटी है इसकी पूर्ति मैं करूँगा और यहाँ से पूरा करके जाऊँगा। आज के बाद आपको भाई से कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है और न ही किसी प्रकार से कोई लेन देन करने की ज़रूरत है। अगर कुछ है तो हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। वो वहाँ कुछ दिन रुक कर पूरा हिसाब चुकता किया, फिर वहाँ से गया। आज भाई फिर खड़ा हो गया। उस व्यक्ति ने कहा, महाराज हमने करोड़ों कमाया, उसका हमें वो आनंद नहीं आया जो उस समय अपने भाई को संभालने पर आया। बस यही भाई और भाई के संबंध को रेखांकित करने वाली बात है। अगर ऐसी दृष्टि लोगों के हृदय में आ जाए तो जीवन का मज़ा ही कुछ और हो।